स्वागत आप सभी का दोस्तों मेरे चनल प्लोग्रामिंग विक नितन में आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि मोबाइल फोन में गूगल मीट का यूज करते हुए आप वाइड बोर्ड कैसे शेर कर सकते हैं अपने पार्टिसेपेंट्स के साथ में तो चलिए शुरू करते हैं यह टूटोरिल उसके पहले आपको क्या करना है आपको अपने मोबाइल में गूगल मीट की अप्लिकेशन और एक अप्लिकेशन इंस्टॉल करनी है जिसका नाम है जैम बोर्ड मैं आपको दिखाता हूँ यह अप्लिकेशन आपको कैसे इंस्टॉ है तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि क्या प्रोसेस आपको फॉलो करनी है अपने मोबाइल से वाइट बोर्ड को शेयर करने के लिए आपको आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है आपके सिस्टम में और यहाँ पर आपको मेटिंग को स्टार्ट करना है से मैं ऐसे मोबाइल से भी आपने गूगल मीट को ओपन कर लिया है अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक कोड आपको स्क्रीण पर दिखाई दे रहा है वो कोड आपको मोबाइल के अंदर एंटर करना है आपको जॉइन मीटिंग के उपर क्लिक करना है और कम्प्यूटर से भी जॉइन मीटिंग आपको करना है ताकि जो पार्टिसेपेंट है वो आपकी मीटिंग में जॉइन हो सके मोबाइल स्क्रीण पे आस्ट तू जॉइन का एक बटन दिसाई दे रहा है आपको इसके उप यहां पर जो participant है, वो meeting के अंदर add हो गए है, अब क्या करना है आपको, आपको आपके mobile device से screen को present करना है, तो यहां पर जो तीन dot दिये हुआ है, इसके उपर आपको click करना है, तो यह इस तरह से panel open होगा, यहां पर आपको present screen के उपर click करना है, अब देखिए यहां पर पूछ र करना है, mobile का जो home button होता है, जो center button होता है, अब मुझे क्या करना है, मुझे jamboard का जो application मैंने install करा था, उसे open करना है, तो मैंने यहां से open कर लिया है, अब आपको यहां से account select कर लेना है, यह मैंने account select कर लिया है, अब आप देख सकते हैं, यहां पर लिखके आ रहा है, you don't have any gems yet, tap plus to create one, तो अब आप क्या करेंगे, कि आपने present screen करना शुरू कर दिया था, यहां से आपने यह jam create करा, देख सकते हैं, यहां पर जो मेरे mobile पर application open है वो मुझे system पे भी दिखाई देए, क्योंकि मैं mobile से present कर रहा हूँ, अब अगर मुझे इसे full screen पे दिखाना है, तो मुझे यहां से क्या करना है, अपने mobile से मुझे landscape mode में चले जाना है, और मेरे mobile को rotate करना है, जैसे मैं उसे rotate करूँ में landscape mode पे, तो आप देख सकते हैं, कि computer screen पूरा कप्रा whiteboard आ गया है, अब मैं यहां पे जो भी work करूँआ, मुझे यहां पे वो दिखाई देगा, देख सकते हैं, इस तरह से मैं अलग-अलग pens का use करके, यहां पे whiteboard का use कर रहा हूँ, यहां पे eraser भी दिया हुआ है आपको, यह मैंने clear कर दिया, ठीक है, यह spotlight है, जो इस तरीके से work करते है, जब आप कुछ बताना चाहते हैं, तो आप इसका use कर सकते हैं, यह मैंने design create करी, जैसे यह, बांग लिजे, जैसे मैं कहीं पर भी move कर सकता हूँ, इस तरीके से, तो आप इस तरह से jamboard का use कर सकते हैं, और आपके work को save भी कर सकते हैं, यह आपके work को google drive पर save भी कर लेता है, और आप जितने भी अलग-अलग board create करते हैं, यह उसे भी save करता जाता है, यह देखिए, तो यह कितना अच्छा application है, कि यहां पर आप जैसा भी drawing बनाएंगी, यह उसे perfect shape में ले आता है, देखिए, पिल्कुल, तो आप देख सकते हैं, यह कितना अच्छा application है, और यह जो jamboard है, यह match teacher के लिए काफी अच्छा है, क्योंकि यहां पर shapes बनाना काफी easy है, और यह आप इस सारी चीजों को save भी करता जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहां पर यह पूरा एक board आपके पास है, जो save होता जाता है, और यहां से plus icon से आप नया board भी create कर सकते हैं, तो यह एक छोटा सा demonstration था, यह बताने के लिए कि आप whiteboard का use कैसे कर सकते हैं, while using the google meet, okay, तो बहुती आसान तरीके से jamboard का use करा है यहां पर, अपनी screen को present करके google meet के थ्रू, और आप देख सकते हैं कि यह full screen पे भी दिखाई दे रहा है, अगर आप इसको landscape mode में use करेंगे, अगर आप इसको portrait mode में use करेंगे, तो यह कुछ इस तरह से दिखाई देगा, अगर आप इसको landscape mode में use करेंगे, तो यह कुछ इस तरीके से दिखाईगे, तो आप जैसा इसको use करना चाते हैं, आप use कर सकते हैं, और छोटी से application है, device को hang भी नहीं करेंगे, और आपका जो work है वो easily आप कर सकते हैं, तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो, अगर यह tutorial आपको पसंद आया हो, तो प्लीज मेरे वीडियो को like करिए, इसे share करिए, चैनल को subscribe करिए, ताकि आने वाले वीडियो से आपको update मिल सकें, और मेरे इस चैनल पर बने देए, आप लोगों का धन्यवाद ह यह वीडियो देखने के लिए, फिर मिलेंगे दोस्तों एक नए वीडियो, एक नए टूटूल के साथ में, तो तर के लिए धन्यवाद, stay safe, stay at home